देखिए बच्चों, लास्ट वीडियो में हम लोगों ने जो यूनिट एंड मेजरमेंट चैप्टर है उसकी कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करी थी। आज हम इसकी कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन है, भौतिकी का एक प्रसिद्ध संबंध किसी कण के चलित द्रव्यमान, मूविंग मास, तो इसको बोलते हैं चलित। थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, लास्ट वीडियोस में भी करी थी ना हमने प्रिंटिंग मिस्टेक, और वो हमने तो बताई भी थी कि ये प्रिंटिंग मिस्टेक है, निकाली थी ना हमने विमी आधार पर। चलिए आज भी वही करने वाले हैं इस क्वेश्चन में। चलित द्रव्यमान मूविंग मास एम दे रखा है, ठीक है, और विराम द्रव्यमान जिसे कहते हैं रेस्ट मास एम नॉट दे रखा है। और ये जो मूविंग मास, रेस्ट मास ये होते हैं ना, ये जो फिजिक्स के जो प्रसिद्ध साइंटिस्ट है ना, अल्बर्ट, अल्बर्ट जो आइंस्टाइन है, साइंटिस्ट है ना, ये सुना होगा ना आइंस्टाइन का नाम, ठीक है, उन्होंने दिया था आपेक्षिकता का सिद्धांत या विशिष्ट आपेक्षिकता, ये विशिष्ट आपेक्षिकता है, ठीक है, रिलेटिविटी की थ्योरी इन्होंने दी थी, ठीक है। उसमें उन्होंने मूविंग मास और रेस्ट मास में एक संबंध बताया था। अब एक बंदा था मेरे जैसा जिसने वो याद तो कर लिया कि उन्होंने ये फॉर्मूला बताया था, लेकिन अब वही है ना कि फॉर्मूला जब हम याद करते हैं तो कुछ भूल जाते हैं, कभी-कभी हो जाता है ना, तो मैं भी भूल गई, ठीक है, और मैंने इस फॉर्मूले को ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब मैं ये फॉर्मूला मैं लिख दिया M equals to M naught under root में वन माइनस वी स्क्वायर, ठीक है, यानी कि यहाँ पे एक सी और आना चाहिए था जिसको मैं लगाना भूल गई, मुझे पता ही नहीं कि मुझे कहाँ लगाना था सी, ठीक है। अब मुझे ये विमी आधार पर, लेकिन मैंने विमाएं पढ़ी है, पढ़ी है ना अपन ने विमाएं, तो अब बस उसी विमा का उपयोग करके अगर मैं ये फॉर्मूला भूल गई तो मैं इसको सही भी कर सकती हूँ। तो चलिए कैसे सही करते हैं, चलिए आप मैं क्या है फॉर्मूला भाई, हमारा जो फॉर्मूला है जो मैं भूल गई और मैंने लिखा M equals to M naught upon under root one minus V square. अब मुझे एक सी और लाना है, ठीक है, जहां सी है प्रकाश का वेग, सी क्या होता है, सी एक स्थिरांक है जिसको कहते हैं प्रकाश का वेग, सी क्या है, प्रकाश का वेग होता है, ठीक है, और इसकी वैल्यू भी होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर प्रति सेकेंड। ये भी एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है जो आपको ध्यान रखना चाहिए। निर्वात हवा में प्रकाश के वेग की वैल्यू होती है थ्री इंटू टेन के पावर एट मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, स्टैंडर्ड वैल्यू है, ठीक है। यहाँ दे नहीं रखा, शायद सी प्रकाश का वेग है तो आप लोग लिख लीजिएगा, वरना पता ही नहीं चलेगा ना भाई सी है क्या, तो हम वीमा कैसे निकालेंगे जब पता ही नहीं है क्या है। तो चलिए, एम मास है, एम नॉट भी मास है, वी भी वेग है, ठीक है, और सी भी वेग है, बस प्रकाश का वेग है। चलिए अब हमें इस फॉर्मूले को करेक्ट करना है कि भाई हमने कहाँ गलती करी है, तो क्या करेंगे, जब फॉर्मूला हम भूल गए हो और उसे करेक्ट करना हो तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिए, आप वीमाएं चेक करिए। अगर आपके लेफ्ट साइड की वीमा राइट साइड की वीमा के बराबर आ रही है तो फॉर्मूला सही है, अगर नहीं आ रही है तो मतलब आपने कहीं ना कहीं गलती करी है। चलिए, एम मास है, मास की वीमा क्या होती है, एम वन, एल ओ टी नहीं है तो जीरो जीरो लगा दिया, एम नॉट, ये नॉट नीचे आएगा, ठीक है, ये यहाँ नहीं आएगा, नीचे आएगा, तो एम नॉट, एम नॉट भी भाई है तो मास ही, ठीक है, तो इसकी बीमा भी क्या है, एम वन, ठीक है। अब है वी, वी क्या है, वेग, वेग की बीमा कैसे निकालेंगे, रटना नहीं है, वी होता है विस्थापन में परिवर्तन की दर, तो ये आ गया L one T minus one, V square है तो इसका स्क्वायर कर दीजिए तो L two T minus two, सही है ना।
सी भी क्या है? वेग। वेग की विमा क्या होती है भाई? प्रकाश का वेग है, लेकिन है तो वेग ही, और वेग की विमा क्या होती है? L one T minus one, ठीक है, ये हो गया। अब दिया गया सूत्र कब सही होगा? जब एल एच एस की विमा क्या हो, आर एच एस की विमा के बराबर हो। चलिए सॉल्व करिए। अब देखिए ये मास है, यानी कि इस पूरे पद की विमा भी मास के बराबर आनी चाहिए, आनी चाहिए या नहीं भाई? इधर ओनली मास है तो आर एच एस कब बराबर होगा? L H S R H S, जब दूसरा वाला साइड भी पूरा मास के बराबर हो। चलो ऊपर वाला तो मास के बराबर है, लेकिन नीचे मास के बराबर थोड़ी है, ठीक है। या तो नीचे वाले पद की विमा कुछ भी नहीं है, यही हो सकता है ना भाई। या तो ये जो पद है अंडर रूट में वन माइनस वी स्क्वायर, ठीक है, इसकी विमा कुछ भी नहीं आनी चाहिए, तब फिर इस पूरे पद की विमा मास के बराबर हो जाएगी और ये समीकरण इससे सही हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि हमें इसकी विमा को चेक करना है कि इसको हमें विमाहीन बनाना है, यही तो करना है भाई, इसको हमें विमाहीन बनाना है। अब देखिए इसको विमाहीन कैसे बनाते हैं भाई, ये फैक्टर है अंडर रूट में वन माइनस वी स्क्वायर, हम simply one minus V square लेके चल रहे हैं भाई, अंडर रूट से कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। विमा में विमाहीन होना चाहिए। अब बताओ ये विमाहीन कब होगा भाई? ये आपका वेग है, वन की तो कोई विमा होती नहीं है, ठीक है, ये आपका वेग है और सी भी आपका वेग है। अब ये वेग है, इसको मैं विमाहीन बनाऊंगी तो मुझे इसको वेग से ही भाग करना पड़ेगा, तभी तो विमा कटेगी, तभी तो विमा कटेगी भाई। ऊपर भी वेग है, नीचे भी वेग आ जाए तभी तो कटेगा, ठीक है, गुणा कर दूंगी तो कटेगा नहीं। तो यानी कि इस वी स्क्वायर को मैं किससे भाग कर दूं? सी स्क्वायर से। अब वी और सी, भाई यहाँ पे सी नहीं लिखना आपको, ये तो वी स्क्वायर है, ये सी है, तो भाई एक पद बच जाएगा वी का, तो मुझे सी स्क्वायर से इसको भाग देना पड़ेगा, तभी तो ये पूरा का पूरा पद विमाहीन होगा। तो मुझे बताइए सी स्क्वायर को कहाँ लगाना होगा? यहाँ। तो एग्जैक्ट फॉर्मूला क्या था आइंस्टाइन का? M equals to M zero upon under root one minus V square बटे सी स्क्वायर। ये सी स्क्वायर we के नीचे है, ठीक है, ये है आपेक्षिकता के सिद्धांत का एग्जैक्ट फॉर्मूला। तो बताओ है ना आसान? अगर हम भूल भी जाए, ये फ्यूचर में भी आपके काम आ सकता है। कभी आप कोई फॉर्मूला भूल जाओ कहीं भी क्या रखना है, तो आप फटाफट से बीमा का यूज़ करिए और अपने फॉर्मूले को सही कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखने में दिख रहा है कि कितना बड़ा क्वेश्चन है, कैसे करेंगे ऐसा लग रहा है, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए करते हैं। समीप तारों की दूरियां ज्ञात करने के लिए, भाई हमें तारे दिखाई देते हैं आसमान में, ठीक है, तो हमें उनकी दूरी निकालनी है। दूरी निकालने के लिए मतलब आपके बुक का आर्टिकल है वो दे रखा है कि 2.31 में हमने दूरियां निकाली थी, लंबी दूरियों का मापन, बस वही यूज करना है, लंबवन सिद्धांत का यूज किया जाता है। सूर्य के परितः अपनी कक्षा में छह महीनों अंतराल पर पृथ्वी की अपनी दो स्थानों को मिलाने वाली आधार रेखा ए बी है। हमने कुछ ऐसा डायग्राम बनाया था, याद करिए, ठीक है, ये ए था, ये पृथ्वी थी पूरी, यहाँ सूर्य रखा हुआ था, तो ये आधार रेखा कितनी है, ए बी, आधार रेखा ही तो थी, ठीक है। चलिए, अर्थात आधार रेखा पृथ्वी की कक्षा के व्यास, पृथ्वी का व्यास दे रखा है आपको, ये पूरी दूरी दे रखी है, ठीक है, कितनी है, थ्री इंटू टेन की पावर इलेवन मीटर है, भाई पृथ्वी का व्यास इतना होता है, के बराबर है। लेकिन निकटतम तारे, भाई तारे बहुत दूर होते हैं, आपके पास थोड़ी होते हैं, आपको दिखाई देते हैं तो होते तो बहुत दूर हैं, लेकिन निकटतम तारे भी इतनी अधिक दूरी पर हैं कि इनकी लंबी आधार रेखा, भाई निकटतम तारे पृथ्वी से बहुत दूर है, तो बताओ एक लंबी आधार रेखा बनेगी नहीं बनेगी, बनेगी ना। तो लंबी आधार रेखा होने पर भी वे चाप के केवल एक सेकंड, भाई जब दो कोमा आ जाए तो मैंने बताया था उसको क्या बोलते हैं, एक सेकंड या आर्क सेकंड, तो एक आर्क सेकंड या एक सेकंड चाप की कोटि का लंबवन प्रदर्शित करते हैं, यानी कि आपको थीटा दे रखा है कितना, एक सेकंड। खगोलीय पैमाने पर लंबाई का सुविधाजनक मात्रक पारसेक होता है। अभी हम पढ़ेंगे पारसेक क्या होता है। वैसे ये टॉपिक आपकी बुक का ही था, लेकिन ये क्वेश्चन में आ रहा था तो मैंने आप लोगों को इसको क्वेश्चन के साथ समझाना ज़्यादा जरूरी समझा, इसलिए मैंने आपको वहाँ नहीं पढ़ाया। तो हम यहाँ पढ़ेंगे कि पारसेक होता क्या है। ये होता है कि खगोलीय पैमाने पर जितने भी हमारी लंबी दूरियाँ निकाली जाती है ना, उनको पारसेक में निकालते हैं हम, ठीक है। पारसेक मतलब है तो दूरी का ही मात्रक, लेकिन बहुत लंबी दूरियों का मात्रक, जैसे पृथ्वी सूर्य के बीच की दूरी, पृथ्वी से ग्रह की दूरी, पृथ्वी चंद्रमा की दूरी, तो ये सब जिनके स्टैंडर्ड जो रिजल्ट निकले हुए हैं वो पारसेक में निकले हुए हैं। यह किसी पिंड की वह दूरी है, देखो दे भी रखी है इसने पारसेक की डेफिनेशन, आप चाहे तो यहाँ से नोट कर लीजिएगा पारसेक की डेफिनेशन क्या है। एक पारसेक की, पारसेक क्या होता है, किसी पिंड की वह दूरी है जो पृथ्वी से सूर्य तक की दूरी के बराबर आधार रेखा के दो विपरीत किनारों से एक सेकंड का लंबन प्रदर्शित करती है। तो आपको ये निकालना है कि एक पारसेक मतलब एक मीटर में एक पारसेक कितना होता है, यानी कि एक पारसेक में कितने मीटर होता है, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। इस पूरे क्वेश्चन का रिजल्ट यही है कि आपको क्या निकालना है कि एक पारसेक में कितने मीटर होते हैं। एक पारसेक की डेफिनेशन आप लोग प्लीज़ यहाँ से नोट कर लीजिएगा। इसकी एक डेफिनेशन और है जो हम अभी आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, क्वेश्चन देखने में तो कुछ समझ में नहीं आया होगा ना, ठीक है, लेकिन करने में बहुत आसान है, करते हैं। देखो यहाँ से पहले ये डायग्राम समझिए और समझिए कि एक पारसेक होता क्या है, ठीक है। ये क्या है, एक गोला है जिसका केंद्र पे क्या है, सन रखा हुआ है, ठीक है, हमने यही तो माना था, ठीक है। और ये पृथ्वी है, ठीक है, इसके केंद्र के ऊपर बताया था ना, फिर ये चाप करता है, ठीक है। अब एक पारसेक ये होता है कि कोई दूसरा पिंड है जो यहाँ रखा हुआ है, ठीक है, तो वो पिंड एक पारसेक दूरी पर कब होता है पृथ्वी से, मतलब एक पारसेक की डेफिनेशन ये होती है कि वो कितना कोण बना है, एक सेकंड का, ये एक सेकंड का कोण है, कितना है, एक सेकंड का कोण है, ठीक है। यानी कि कोई पिंड पृथ्वी से एक पार्सेक दूरी के ऊपर अगर रखा हुआ है तो वो इसकी, ये जो इसकी त्रिज्या है, इसके साथ में ये जो कोण बना रहा है, ये वाला जो कोण बन रहा है वो कितना है, एक सेकंड का कोण है। अगर ये कोण एक सेकंड का है तो इस पिंड की पृथ्वी से दूरी कितनी होती है, एक पार्सेक होती है, ठीक है। इसकी ये डेफिनेशन हम आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन में, तो आप वहां से भी इसकी एक डेफिनेशन और नोट कर सकते हैं, ठीक है। अभी पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये डायग्राम समझ में आ गया कि पार्सेक, तो आपको ये निकालना है कि ये एक पार्सेक है और इसको मीटर में निकालना है। अब देखिए पृथ्वी की कक्षा का व्यास आपको दे रखा है थ्री इंटू टेन की पावर इलेवन मीटर, लेकिन हमें क्या चाहिए, त्रिज्या। भाई ये पूरा तो व्यास होता, ठीक है, हमें तो ओनली ये त्रिज्या चाहिए। तो त्रिज्या क्या होती है, व्यास का आधा, तो इसलिए व्यास का आधा यानी कि एस ई कितना हो गया, व्यास बटे दो भाग दिया तो one point five into ten की पावर इलेवन मीटर आ गया, आ गया, ठीक है। ये आ गया त्रिज्या पृथ्वी की कक्षा की। आपको थीटा दे रखा है कितना, एक सेकंड। अब मैंने बताया था कि ये तो मीटर में है, ये सेकंड में है, जबकि जो कोण होता है उसका जो स्टैंडर्ड मात्रक होता है वो रेडियन होता है, और हम लोगों ने एक मिनट को, एक डिग्री को, एक सेकंड को रेडियन में चेंज करना सीख लिया था, तो हम यहाँ डायरेक्ट उसका स्टैंडर्ड रिजल्ट यूज़ करेंगे। अगर किसी बच्चे ने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग उसको देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए हम जानते हैं कि एक जो सेकंड होता है उसके अंदर 4.82 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स रेडियन होता है। हम जानते हैं, इसके आगे लिख लेना वी नो डेट, निकाल चुके हैं हम, और मैंने कहा था कि आप इनको याद रखोगे तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है, बाकी निकालना भी आपको आना चाहिए। अब हम ये थीटा का फॉर्मूला भी जानते हैं कि theta is equal to small b upon capital D होता है। ये फॉर्मूला भी हमने निकाला है लंबवन सिद्धांत से, theta is equal to small b upon capital D, लंबवन सिद्धांत से निकाला है ना। अरे हाँ भाई हमने निकाला है, आप लोग लास्ट वीडियोस देखिएगा, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। अब देखो यहाँ हमें क्या पूछ रहा है, वो डी तो पूछ रहा है भाई, डी क्या होती है, किसी पिंड की पृथ्वी से, पृथ्वी के बिंदु से दूरी वही तो होती है डी। तो डी पूछ रहा है और ये डी बोल रहा है कि एक पार्सेक के बराबर है, लेकिन हमें मीटर में निकालना है इसको कि कितना होगा। तो डी इज इक्वल टू कितना आ गया, बी अपॉन थीटा। अब बी क्या है, बी पृथ्वी की त्रिज्या ही तो होगी यहाँ पे, ये देखो ये त्रिज्या है, ये एक पार्सेक तब बनेगा जब ये बी त्रिज्या हो, व्यास नहीं लेना है यहाँ पे, त्रिज्या लेनी है। तो त्रिज्या कितनी है, 1.5 पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर इलेवन। थीटा हमारा रेडियन में इतना है, दोनों को जब आप भाग दोगे तो इतना मीटर में आएगा, आएगा। तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये 3.09 point zero nine into ten की पावर सिक्सटीन मीटर, मतलब इसको स्टैंडर्ड में बदल लिया तो थ्री आ गया भाई, एक से दस तक के बीच में लेना था तो एक घात यहाँ से आगे आ गई, तो ये कितना आ गया three point zero nine into ten के पावर सिक्सटीन मीटर। तो एक पारसेक, और ये दूरी किसके बराबर है, एक पारसेक के, क्योंकि हमने एक सेकंड के लिए निकाला है थीटा, ठीक है। जब भी थीटा आपका एक सेकंड हो तो ये दूरी हमेशा एक पारसेक के बराबर होगी। तो एक पारसेक में कितने मीटर होते हैं, three point zero nine into ten के पावर सिक्सटीन मीटर। तो ये एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। कभी कभी हम इसको 3.08 भी ले लेते हैं, 3.08 इंटू टेन के पावर 16, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इतना सा चलता है, ठीक है। आगे हम ये 3.08 ही यूज करेंगे, ठीक है। तो आपको ये भी एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है। तो एक पारसेक समझ में आया, जब आपका थीटा कितना होना चाहिए, एक सेकंड का, ठीक है। और हम त्रिज्या के सापेक्ष लेते हैं उसको, व्यास के सापेक्ष नहीं लेते हैं। तो यहाँ तक समझ में आया, एक पारसेक में कितने मीटर हुए, 3.08 या 3.09 इंटू टेन के पावर 16 मीटर। चलिए अब आगे चले, चलिए मेरे साथ साथ आप इनको नोट कर लीजिएगा, बाकी आपको विद सॉल्यूशन सारी, सारे जो क्वेश्चन है उनके विद सॉल्यूशन पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। अब देखिए एक क्वेश्चन है, हमारे सौर परिवार से निकटतम तारा, हमारा जो सौर मंडल है, पढ़ा है ना सौर मंडल, ठीक है, उससे जो निकटतम तारा है वो 4.29 प्रकाश वर्ष दूर है। अब सोच रहे होंगे ये प्रकाश वर्ष क्या आ गया, अभी बताते हैं ये क्या है, ठीक है। सबसे निकटतम तारा हमारे सौर मंडल से इतनी दूरी पर है, 4.29 प्रकाश वर्ष, ये दूरी का ही मात्रक होता है। लेकिन खगोलीय शास्त्र मतलब जो खगोलीय जो एस्ट्रोनॉट जो होती है उसमें हम इनको इसमें प्रकाश वर्ष में यूज करते हैं, ठीक है। अब प्रकाश वर्ष होता क्या है अभी पढ़ेंगे हम। पारसेक में यह दूरी कितनी होगी, अब देखो पारसेक पढ़ चुके हैं ना, अब आपको निकालनी है पारसेक में, ठीक है। यह तारा अल्फा सेंटोरी नामक, और इस तारे का नाम भी है अल्फा सेंटोरी तारा है, जो हमारे सौर मंडल का सबसे निकटतम तारा है और इतनी दूरी पर है। तब कितना लंबवन प्रदर्शित करेगा जब इसे सूर्य के परितः अपनी कक्षा में पृथ्वी के दो स्थानों से जो छह महीनों के अंतराल पर देखा जाए, तो इसका लंबवन भी आपको निकालना है कि इसका लंबवन कितना होगा। चलिए ये भी अटपटा सा लग रहा है क्वेश्चन, समझ में नहीं होगा कि क्या हो गया, ठीक है, कोई नहीं, अभी समझ में आ जाएगा जब करेंगे जब, ठीक है। चलिए अब देखो, पहले तो हम जानते हैं कि प्रकाश वर्ष क्या होता है। प्रकाश वर्ष को बोलते हैं लाइट ईयर। क्या कहते हैं? लाइट ईयर। लाइट ईयर की मैंने डेफिनेशन लिख रखी है, आप लोग जरूर से नोट डाउन करिएगा। लाइट ईयर की डेफिनेशन होती है, light year is the total distance, light year is the total distance travelled by light, travelled by light in one second. यानी कि लाइट ईयर प्रकाश वर्ष वह दूरी है या वह कुल दूरी है जो प्रकाश, प्रकाश जो है ना, प्रकाश ने एक ईयर में या एक साल में कितनी दूरी तय करी है, उसी दूरी को कहा जाता है एक प्रकाश वर्ष। प्रकाश के द्वारा एक साल में तय की गई कुल दूरी को का क्या कहा जाता है? एक प्रकाश वर्ष कहा जाता है। तो आप हिंदी में लिखना चाहो तो हिंदी में लिख लो, इंग्लिश में लिखना चाहो तो इंग्लिश में लिख लो। प्रकाश वर्ष वह कुल दूरी है जो प्रकाश के द्वारा एक साल में तय की जाती है, ठीक है। और इसको ऐसे लिखता है वन लाइट ईयर, ठीक है, या ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से। तो ये वन एल वाई समझ लेना आप, ठीक है। तो वन लाइट ईयर का फॉर्मूला भी आपको याद रखना है। वन लाइट ईयर क्या होती है, प्रकाश वर्ष के मतलब प्रकाश के द्वारा एक साल में तय की गई दूरी, तो क्या हो गई स्पीड ऑफ लाइट यानी कि प्रकाश का वेग इंटू वन ईयर, ये इसका फॉर्मूला होता है वन लाइट ईयर का, ठीक है। यहीं से इसकी डेफिनेशन बनी है। अब प्रकाश का वेग मैंने बताया था स्टैंडर्ड मान होता है, आपको याद होना चाहिए कितना होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, लिख लेना है, ये स्टैंडर्ड वैल्यू है, ठीक है। अब आपको इस एक ईयर को, हमें तो भाई हम जब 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 भी समय लेते हैं तो किस में लेते हैं, सेकंड में लेते हैं ना हम तो भाई, हम जब एम के एस पद्धति यूज़ करते हैं या कोई भी यूज़ करो, हम तो हमेशा सेकंड में लेते हैं, तो इसको सेकंड में बदलना पड़ेगा। तो पहले एक ईयर को दिन में बदलो, दिन को घंटों में बदलो, घंटों को मिनटों में और मिनटों को सेकंड में। एक साल में कितने दिन, तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ एक दिन में, एक जो दिन होता है उसमें कितने घंटे, चौबीस, चौबीस घंटों साठ मिनट और साठ मिनट साठ सेकंड, तो ये पूरा बदल जाता है एक ईयर सेकंड में, ठीक है। ये एक ईयर सेकंड में बदल गया कि इतने सेकंड होते हैं एक ईयर में। और प्रकाश का वेग हमें पता ही है, इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा इतना nine four six zero eight into ten की पावर इलेवन, और मीटर में आएगा भाई, सेकंड से सेकंड कट गया, ये मीटर प्रति सेकंड था, ये सेकंड था, ये कट गया तो मीटर बचा, तो ये आ गया मीटर में, ठीक है। तो बताओ वन लाइट ईयर में कितने मीटर हुए, तो ये भी एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है जो आपको याद रखना है। आप सोच रहे होंगे कितने स्टैंडर्ड रिजल्ट है, अरे अभी तो शुरुआत है, खूब आएंगे, लेकिन ये हो जाते हैं याद, ठीक है। हम जब इनके ऊपर न्यूमेरिकल्स वगैरह करने लगते हैं तो हमें ये याद हो जाते हैं, इसलिए घबराइए मत। तो एक लाइट जो ईयर होता है उसमें nine point four six into ten की पावर फिफ्टीन मीटर होते हैं। अब अभी अभी हमने निकाला कि एक पारसेक में कितने मीटर होते हैं, निकाला है। अब देखो वो ये बोल रहा है कि एक लाइट ईयर में इतने मीटर होते हैं, हमारा तारा कितनी लाइट ईयर दूर है, 4.29, तो बताइए एक मीटर में कितना हो जाएगा, इसको 4.29 से गुणा कर दीजिए, कर दोगे ना तो ये आ जाएगा इतना, ठीक है, चालीस point forty point five eight six seven into ten की पावर फिफ्टीन मीटर। ये है 4.29 लाइट ईयर में इतने मीटर होते हैं। अगर आपको एक लाइट ईयर का पता है तो आप इतने का निकाल सकते हो। अब अभी अभी हम निकाल के आए, एक पारसेक में इतने मीटर होते हैं, three point zero eight into ten की पावर सिक्सटीन मीटर, ठीक है। तो बताओ इतने लाइट ईयर में कितने कितने पारसेक होंगे, 4.29 लाइट ईयर में कितने पारसेक होंगे। ये जो भी आपका निकला है इतने मीटर, इसको इससे क्या कर दीजिए, इसको इससे भाग दे दीजिए, तो ये पारसेक में बदल जाएगा, तो इसमें भाग दे दिया, ठीक है। ये लाइट ईयर में था, इसको मीटर में भाग दे दिया, तो ये किस में कन्वर्ट हो गया, पारसेक में, तो इतने का इसमें भाग दे दीजिए, तो ये आएगा 1.32 पारसेक। तो 4.29 लाइट ईयर में कितने पारसेक होते हैं, 1.32 पारसेक। कुछ नहीं करना आपको, पारसेक की जो वैल्यू थी उसमें इसको भाग दे दो बस, तो ये पारसेक में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया ये रिजल्ट। अब देखिए पार, मैंने बताया था ना एक पारसेक की डेफिनेशन हम और पढ़ेंगे, तो वो ये रही।
पारसेक। वह दूरी जिस पर पृथ्वी की कक्षा की औसत त्रिज्या, वह दूरी जिस पर पृथ्वी की कक्षा की औसत त्रिज्या एक आर्क सेकंड का कोण आंतरित करती है, एक पारसेक कहलाती है। और यही तो डायग्राम बनाया था हमने भाई, वह दूरी जिसमें पृथ्वी की त्रिज्या कितने कितने का कोण बना है, एक आर्क सेकंड का, तो यह दूरी कितनी होगी, एक पारसेक होगी, होगी नहीं होगी, ठीक है। और हम त्रिज्या से ले रहे हैं इसलिए हमने वहां पे त्रिज्या यूज करा था, ठीक है। तो ये पारसेक की दूसरी डेफिनेशन है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। और एक डेफिनेशन आपके उस क्वेश्चन में दी हुई थी। चलिए अब दूसरा वो क्या पूछ रहा है, दूसरा वो लंबवन भी पूछ रहा है कि बताइए इसका लंबवन कितना होगा। 4.29 प्रकाश वर्ष में इतने पारसेक होते हैं। अब चाहे प्रकाश वर्ष हो चाहे पारसेक है, क्या है तो हमारा क्या समय, ठीक है। अब देखिए 4.29 प्रकाश वर्ष में 3.1.32 पारसेक होते हैं और वांछित जो लंबवन होता है उसका फॉर्मूला होता है ये टू इंटू एस इंटू चाप का एक सेकेंड। भाई ये तो दूरी आ गई, ठीक है, ये तो दूरी आ गई कि भाई इतनी दूरी पर है, तो ये होता है टू इंटू दूरी इंटू चाप का एक सेकंड। क्यों? क्योंकि हम पारसेक ले रहे हैं तो चाप कितना है, एक सेकंड, एक सेकंड का ही तो कोण आंतरित कर रहा है भाई। ये जो चाप है ये कितना कोण आंतरित कर रहा है, एक सेकंड का। तो वांछित लंबन क्या होगा, टू इंटू दूरी, भाई जितनी दूरी है वो इंटू चाप का एक सेकंड। दूरी कितनी है भाई, पारसेक ले लिया हमने तो two into one point three two into चाप का एक सेकंड, इसको एज इट इज लिख दो तो वांछित लंबवन कितना आ गया, इसको गुणा करोगे तो 2.64 और चाप का एक सेकंड, ठीक है। अभी एक सेकंड एक सेकंड हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमने पारसेक में लिया है, ठीक है, इसलिए हम ले रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया वांछित लंबवन ये, और वो हो गया प्रकाश वर्ष में कितने पारसेक होते हैं वो, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, लेजर सुना है नाम, लेजर, लेजर सुना है ना। लेजर प्रकाश के अत्यधिक तीव्र एक वर्णी और एक दर्शी, ये एक दर्शी है, ठीक है, एक दर्शी किरण पुंज का स्रोत है, होता है ये लेजर की प्रॉपर्टीज होती है। जब आप लोग लेजर पढ़ेंगे तो वहां हम इसकी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। लेजर के इन गुणों के कारण, भाई लेजर जो होता है वो इसमें ये ये प्रॉपर्टीज होती है, इसी वजह से लेजर का जो उपयोग है वो लंबी दूरियां नापने में करते हैं हम। किसमें करते हैं, लंबी दूरियां नापने में लेजर का उपयोग किया जाता है। लेजर को प्रकाश के स्रोत के रूप में उपयोग करते हुए पहले ही चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी, मतलब हमारे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने चंद्रमा से पृथ्वी या पृथ्वी से चंद्रमा कितनी दूर है वो लेजर को यूज करते हुए उन्होंने वो दूरी निकाल ली है, और वो भी बहुत एग्जैक्टली वैल्यू निकाली है उन्होंने, परिशुद्धता के साथ ज्ञात की जा चुकी है। कोई लेजर प्रकाश किरण पुंज चंद्रमा के पृष्ठ से परावर्तित होकर, अब वो बोल रहा है कि कोई लेजर हमने पृथ्वी से भेजा, ठीक है, तो डेफिनेटली वो वापस तो आएगा, ठीक है, तो वो पृथ्वी चंद्रमा पर गया और उसके पृष्ठ से परावर्तित होकर इतने सेकंड में हमारी पृथ्वी पर आया। कितने सेकंड में, 2.56 सेकंड में पृथ्वी पर वापस लौटा है। ये ये पूरा लौटने का टाइम है, जाके यहाँ से गया, वहां से परावर्तित होके वापस आया, तो पूरा टाइम ये लगा है 2.56 सेकंड।
पृथ्वी के परितः चंद्रमा की कक्षा की त्रिज्या कितनी है? अब आपको क्या निकालनी है? चंद्रमा की कक्षा की त्रिज्या निकालनी है, कितनी होगी। चलिए करते हैं। देखो, पृथ्वी के परितः चंद्रमा की कक्षा की त्रिज्या, त्रिज्या क्या होगी भाई? त्रिज्या का मतलब क्या है? पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी। अभी अभी हम जो डायग्राम बनाए तो अब यहाँ पे सन की जगह मून रख दीजिए, ये अर्थ है, ठीक है। तो ये त्रिज्या ही तो दूरी हुई, ठीक है, ऐसे ही कुछ होगी। तो इसका भी फॉर्मूला होता है, डी जो होता है, अगर हम प्रकाश के फॉर्मूले के रूप में लिखें तो सी इंटू डी, एक शॉर्टकट फॉर्मूला होता है। डी इज इक्वल टू होता है प्रकाश का वेग इंटू समय। अगर आपको प्रकाश का वेग पता है और आपको समय पता है कि पृथ्वी से चंद्रमा पर जाने में उस किरण पुंज को कितना समय लगा, तो आप उस दूरी को निकाल सकते हैं D is equal to C T. जब हम लोग ऑप्टिक्स पढ़ेंगे तो वहां हम ये फॉर्मूला पढ़ेंगे, ठीक है। तो D is equal to C T, आप ये फॉर्मूला याद रखिएगा। ये सी टी है, आप अभी देखो ये तो मैंने क्या डायरेक्ट वैल्यू रख के रखा है, लेकिन एग्जैक्ट फॉर्मूला ये है D is equal to C T. अब देखो टी जो होता है ना, वो होता है वह टाइम जो पृथ्वी से चंद्रमा पर गई, लेजर जो है वो पृथ्वी से चंद्रमा पर सिर्फ गई उतना टाइम, लेकिन हमें तो पूरा टाइम दे रखा है कि पृथ्वी से चंद्रमा पर गई, वहां से लौट के वापस आई, तो 2.56 लगा, लेकिन हमें तो सिर्फ जाने जाने का समय निकालना है, तो हम जाने का समय कैसे निकालेंगे? उसका आधा कर दो, आधा ही तो करेंगे, तो इसलिए मैंने ये फॉर्मूला ऐसे लिखा है आपके पास टी बाई टू लिख दिया, क्योंकि हमें तो सिर्फ जाने का समय चाहिए, इसलिए C into T by two, ये टी बाई टू टी के साथ में है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो D is equal to C into T by two. और टी बाई टू क्यों लिखा? क्योंकि हमें तो सिर्फ जाने का समय चाहिए, आने का नहीं चाहिए। हमें टोटल दे रखा है तो हमें उसका आधा करना है, लेकिन फॉर्मूला आपका यही होता है। तो सी का मान आपको पता है थ्री इंटू टेन की पावर एट, टी आपको पता है उसका आधा कर दीजिए तो आ जाएगा आपके पास में डी, और ये आएगा three point eight four into ten की पावर एट मीटर, ठीक है। ये आ गया आपका आंसर, ठीक है। यानी कि ये त्रिज्या कितनी है, three point eight four into ten की पावर एट मीटर है, और ये हमने इस नए फॉर्मूले से निकाला जो हम ऑप्टिक्स में पढ़ेंगे, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट है, एक विख्यात तथ्य है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण, अरे भाई अभी थोड़े दिनों पहले ही सूर्य ग्रहण हुआ है, हुआ है ना, ठीक है। तो सूर्य ग्रहण में क्या होता है वो देखो यहाँ दिया हुआ भी है। सूर्य ग्रहण की अवधि में चंद्रमा की जो चक्रिका होती है, चंद्रमा की जो चक्रिका होती है ना, वो सूर्य को पूरी तरह से ढक लेती है, जिसकी वजह से हमें पृथ्वी पर अंधेरा नजर आता है और हम कहते हैं कि सूर्य ग्रहण हुआ है। और ये एट्थ क्लास में भी है, चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण क्या होता है, ठीक है। इस तथ्य और उदाहरण से आप लोग जो भी आपका क्वेश्चन है 2.3 और 2.4 में जो भी आपको सूचनाएं दी हुई है उनका उपयोग करते हुए चंद्रमा सूचनाओं के आधार पर चंद्रमा का व्यास ज्ञात करना है, ठीक है। देख लेना आप लोग एग्जाम आपके क्वेश्चन नंबर 2.3 और 2.4 में कुछ चंद्रमा से रिलेटेड कुछ वैल्यूज दी हुई है, उनको यूज करते हुए आपको चंद्रमा का व्यास ज्ञात करना है। चलिए करते हैं।
मान लीजिए चंद्रमा का व्यास या कोणीय व्यास एक ही बात होती है, बताया था ना, तो मान लीजिए चंद्रमा का कोणीय व्यास कितना है, अल्फा मान के चलते हैं ना हम, और चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी अभी 2.3 और 2.4 में निकाला हुआ है 3.84 इंटू टेन की पावर एट मीटर, और अभी अभी लास्ट क्वेश्चन में भी निकाला हमने, ये देखो 3.84 इंटू टेन की पावर एट मीटर, तो आप यहाँ से भी निकाल सकते हो चंद्रमा से पृथ्वी की दूरी, ठीक है। चलिए तो हम डायरेक्ट आज यहाँ यूज करेंगे इसको। ये होती है चंद्रमा का कोणीय व्यास, अल्फा का फॉर्मूला बताया था मैंने, small D upon capital D, जहाँ डी तो होता है व्यास ग्रह का या चंद्रमा का पूछ रहा है, और ये दूरी होती है, तो अल्फा इज इक्वल टू आ गया डी बाई ये, ये दूरी तो हमें दे रखी है पृथ्वी से चंद्रमा की, ये लिख दिया, लेकिन हमें चंद्रमा का व्यास नहीं दे रखा है, ठीक है, और रेडियन, और ये रेडियन में आएगा, और ये है कोणीय व्यास। अब देखो ये रेडियन में है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हम जानते हैं कि एक जो सेकंड होता है उसमें 4.85 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स रेडियन होता है, होता है ना, हमें पता है ये वैल्यू, ठीक है। तो एक रेडियन में कितने सेकंड होंगे वो निकाल लीजिए, तो एक रेडियन में आ गया एक सेकंड बटे इसको इससे भाग दे दीजिए, ठीक है, ये कर लिया। अब हमें अल्फा भी नहीं पता, डी भी नहीं पता, पूछ क्या रहा है डी। अब देखिए वो क्या बोल रहा है, अल्फा इज इक्वल टू आ गया डी इंटू, इसको सेकंड में कन्वर्ट कर लो, क्योंकि रेडियन में था ना, हम इसको सेकंड में कन्वर्ट कर रहे हैं, इसलिए हमने इसको इससे गुणा कर दिया इस क्वांटिटी से, ठीक है। अब चंद्रमा की, उसने क्वेश्चन में क्या बोला है कि चंद्रमा की जो चक्रिका होती है वो सूर्य को पूरी तरह से ढक लेती है। जब ये सन है तो ये चंद्रमा इसके आगे आ गया तो ये सर को ढक लिया, और इधर हमारी पृथ्वी है तो हमें क्या होगा, अंधेरा दिखाई देगा, ठीक है, ढक लेती है। अब ये ढकेगी, ये इसको पूरी तरह से ढक रही है, इसका मतलब ये है कि चंद्रमा और सूर्य के कोणीय व्यास क्या होंगे, बराबर होंगे। भाई ये इसको ढक रही है, इसका मतलब इसका कोणीय व्यास जितना होगा उतना ही इसका कोणीय व्यास होगा, तभी तो ढक पा रही है, ठीक है। तो आपको जो क्वेश्चन 2.3 2.4 है वहां पे दिया हुआ है कि सूर्य का कोणीय व्यास 1920 सेकंड होता है, 1920 सेकंड होता है, ये दिया हुआ है। उसने बोला है ना कि क्वेश्चन यूज करिए, देखो, ठीक है, तो वहां से आपको ये वैल्यू उठानी है। हालांकि एग्जाम में तो वो आपको लिख के देगा, ऐसे थोड़ी लिख के देगा कि आपकी बुक के वो, तो आपको थोड़ी पता है कि क्या है, एग्जाम में तो देगा, यहाँ उसने नहीं दिया है, ठीक है। तो 1920 दे रखा है, इसका मतलब चंद्रमा का भी इतना ही कोणीय व्यास होगा, तभी तो ये इसको ढक पा रहा है। तो हमारे पास में बताओ अल्फा की वैल्यू आ गई 1920, तो यहाँ पे 1920 रख दीजिए। अब देखो हमने सेकंड में क्यों चेंज किया, क्योंकि ये सेकंड में दिया हुआ था और हमारा था रेडियन में। ये देखिए रेडियन में था हमारा, ये हमारा रेडियन में था, हमको सेकंड में चाहिए था, इसलिए हमने इसको इससे भाग दे दिया, ठीक है। अब ये भी सेकंड में है, ये भी सेकंड में है, तो रख दीजिए। तो बताओ अब डी की वैल्यू निकलेगी नहीं, तो डी बराबर कितना आ गया, एक बटा ये पूरी संख्या बराबर 1920। यहाँ से आप इसको सॉल्व करोगे तो चंद्रमा का व्यास आएगा 3573 किलोमीटर। यहाँ पे 3 और लगा लीजिएगा, ठीक है, और जब इसको इससे गुणा करोगे तो आएगा 3573 किलोमीटर। ये होता है चंद्रमा का व्यास। ठीक है, तो समझ में आया कि ढकने का मतलब क्या हुआ कि इन दोनों के कोणीय व्यास बराबर होंगे। आपके बुक में जो क्वेश्चन 2.3 है उसमें दे रखा है कि सूर्य का कोणीय व्यास इतना होता है, तो हमें जब सूर्य का पता है तो चंद्रमा का भी इतना ही होगा, उसको यूज करते हुए हमने चंद्रमा का व्यास निकाल लिया। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर मैंने आप लोगों को कुछ थोड़ी सी टिपिकल प्रॉब्लम सॉल्व करवाई है, बाकी प्रॉब्लम्स की पीडीएफ आपको मिल जाएगी, लेकिन आप लोग खुद से ज़रूर ट्राई करिएगा। ठीक है, इसी के साथ में आपका जो ये चैप्टर है वो एंड होता है। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।